अमेरिकी संसद के निचले सदन हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स की स्पीकर नैंसी पेलोसी के ताइवान पहुँचने से अमेरिका और चीन के बीच तनाव चरम पर पहुँच गया। चीन पहले से ही धमकी दे रहा था कि नैंसी पेलोसी ताइवान आएँगी तो इसके गंभीर नतीजे होंगे। लेकिन सवाल है कि चीन नैंसी पेलोसी की ताइवान यात्रा से इतना चिढ़ा क्यों हुआ है? बीजिंग में उन्नीस सौ नवासी में एक बड़े विरोध प्रदर्शन को चीन की सरकार ने बलपूर्वक दबा दिया था। इसके दो साल बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में नैंसी पेलोसी तियनमन स्क्वायर गई थी और वहां उन्होंने चीनी सुरक्षा बलों के हाथों मारे गए प्रदर्शनकारियों के समर्थन में बैनर लहराया था। ये कोई रहस्य नहीं है कि चीन पेलोसी को लेकर इतना आक्रामक और चिढ़ा क्यों रहता है। चीन नैंसी पेलोसी पर झूठ बोलने का आरोप लगाता रहा है। चीन स्वशासित ताइवान को एक अलग प्रांत के तौर पर देखता है। चीन ये भी कहता है कि जरूरत पड़ी तो वो बल का इस्तेमाल करके ताइवान को अपने में मिला लेगा। ताइवान को एक स्वतंत्र देश के तौर पर मान्यता देने वाले मुल्कों के खिलाफ भी चीन काफी मुखर रहा है। नैंसी पेलोसी को अमेरिका की उपराष्ट्रपति कमला हैरिस के बाद अमेरिकी राष्ट्रपति की रेस में दूसरे नंबर पर माना जाता है। साल उन्नीस सौ सत्तानवे में अपने पूर्ववर्ती न्यूट गिंगरिच के ताइवान दौरे के बाद नैंसी पेलोसी अमेरिका की सबसे वरिष्ठ नेता हैं जिन्होंने इस द्वीप का दौरा किया है। नैंसी पेलोसी के ताइवान दौरे की योजना पर चर्चा भले थी, लेकिन इसकी औपचारिक पुष्टि नहीं की गई थी। नैंसी पेलोसी अमेरिकी कांग्रेस के पांच सदस्यों के प्रतिनिधिमंडल के साथ सिंगापुर, जापान, दक्षिण कोरिया और मलेशिया पहुंची थीं। मंगलवार की रात नैंसी पेलोसी की अगुवाई वाला यही प्रतिनिधिमंडल ताइवान भी पहुंच गया। कहा जा रहा है कि नैंसी पेलोसी के इस दौरे का अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने समर्थन नहीं किया है। चीन इस दौरे को लेकर काफी नाराज है और उसका कहना है कि पेलोसी को रोकना जो बाइडन की जिम्मेदारी थी। कहा जा रहा है कि पेलोसी को रोकने की कोशिश व्हाइट हाउस ने की थी। हाल ही में राष्ट्रपति बाइडन ने कहा था, सेना का मानना है कि ये कोई अच्छा आइडिया नहीं है। बात करते हैं उन्नीस सौ इक्यानवे तियनमन दौरा। बीजिंग में तियनमन स्क्वायर पर कम्युनिस्ट पार्टी ने जिस तरह से प्रदर्शनकारियों का दमन किया था, उसे लेकर नैंसी पेलोसी काफी आक्रामक रही हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे में नैंसी पेलोसी ने तियनमन का दौरा किया था। इस दौरे पर पेलोसी ने अपने साथ आए अमेरिकी कांग्रेस के दो सदस्यों से अलग रुख अपनाया था। पेलोसी इन दोनों को छोड़ तियनमन गई थीं। इसके लिए उन्होंने चीनी मेजबानों से अनुमति भी नहीं ली थी। तियनमन पर तब पेलोसी ने एक पेंटिंग लहराई थी जिस पर लिखा था, जिन्होंने चीन में लोकतंत्र के लिए जान दे दी उनके लिए। तब वहां पुलिस भी तत्काल पहुंच गई थी और इस घटना को कवर करने वाले पत्रकारों को पकड़ लिया गया था। चीन के विदेश मंत्रालय ने तब पेलोसी की निंदा की थी और इसे पूर्व नियोजित तमाशा बताया था। तब कई लोगों ने पेलोसी के इस रुख की आलोचना की थी। बीजिंग में सीएनएन के पूर्व ब्यूरो प्रमुख माइक चिनॉय ने फॉरेन पॉलिसी में एक लेख लिखा है और कहा है कि पेलोसी की वजह से मौके पर उनकी गिरफ्तारी हुई थी। चिनॉय ने लिखा है कि उन्हें बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि पेलोसी तियनमन स्क्वायर पर कुछ ऐसा करने वाली हैं। चिनॉय ने लिखा है कि वो घंटों तक पुलिस की हिरासत में रहे थे। चिनॉय के अनुसार पेलोसी का चीन की सत्ताधारी कम्युनिस्ट पार्टी के प्रति जो रुख था, उससे पहली बार उनका परिचय इसी वाक़े में हुआ था।
साल उन्नीस सौ नवासी में पेलोसी ने तियनमन स्क्वायर पर हुई हिंसा को लेकर अमेरिका में निंदा प्रस्ताव लाने में मदद की थी। पेलोसी इस हिंसा को लेकर चीन पर लगातार हमला करती रही हैं। सबसे हाल में तियनमन स्क्वायर पर हुई हिंसा की तैंतीसवीं बरसी पर इस साल पेलोसी ने एक बयान जारी किया था। उन्होंने उस विरोध प्रदर्शन को राजनीतिक साहस का सबसे मुखर मिसाल बताया था और चीन में कम्युनिस्ट शासन को अत्याचारी बताया था। साल 2002 में चीन के तत्कालीन राष्ट्रपति हू जिंताओ के साथ एक बैठक में पेलोसी ने चार पत्र सौंपने की कोशिश की थी। इन पत्रों में चीन और तिब्बत में मानवाधिकार कार्यकर्ताओं की गिरफ्तारी पर चिंता जताई गई थी और उनकी रिहाई की मांग की गई थी। हालांकि हू जिंताओ ने उन पत्रों को स्वीकार नहीं किया था। कहा जाता है कि सात साल बाद पेलोसी ने हू जिंताओ को दूसरे पत्र भेजे, तब वो राष्ट्रपति बन चुके थे। इस पत्र में भी पेलोसी ने राजनीतिक कैदियों को रिहा करने की मांग की थी। इन कैदियों में लियू शियाबो भी शामिल थे। 2010 में लियू को शांति का नोबेल सम्मान मिला था, लेकिन उन्हें नॉर्वे जाकर अवार्ड लेने की अनुमति नहीं मिली थी। मानवाधिकारों के उल्लंघन का हवाला देते हुए पेलोसी लंबे समय से चीन में ओलंपिक खेलों के आयोजन का विरोध करती रही हैं। पेलोसी ने अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति जॉर्ज डब्ल्यू बुश से साल 2008 में चीन में समर ओलंपिक्स के उद्घाटन समारोह का बहिष्कार करने की मांग की थी। तब राष्ट्रपति बुश ने इसे अनसुना कर दिया था। इस साल भी पेलोसी ने बीजिंग में विंटर ओलंपिक्स के राजनयिक बहिष्कार की मुहिम चलाई थी। पेलोसी चीन में वीगर मुसलमानों का मुद्दा भी जोर शोर से उठाती रही हैं। विंटर ओलंपिक्स के बहिष्कार की मुहिम को भी उन्होंने वीगर मुसलमानों से जोड़ा था। अमेरिका ने इस बार बीजिंग विंटर ओलंपिक्स का राजनयिक बहिष्कार किया था। पेलोसी ने बीजिंग विंटर ओलंपिक्स के बहिष्कार का समर्थन करते हुए कहा था, चीन में एक तरफ जनसंहार चल रहा है और इस बीच दुनिया भर के राष्ट्राध्यक्ष जाएंगे। ऐसे में मानवाधिकारों को लेकर बोलने का आपके पास कोई अधिकार नहीं रह जाता है। चीन में अमेरिकी दूतावास के एक प्रवक्ता ने कहा था कि चीन की बेवजह आलोचना का कोई मतलब नहीं है। विश्व व्यापार संगठन में भी पेलोसी चीन को मानवाधिकारों के मुद्दे पर घेरती रही हैं।